हाय फ्रेंड्स, अब सभी का स्वागत है मेरे वीडियो पे। मैं आज 36 साइज़ का V neck princess cut with belt blouse बनाने जा रही हूँ, जो बहुत ही सिंपल और आसान है। तो सबसे पहले हम लेंथ लेंगे। लेंथ जो भी होगा उसके साथ आपको एक इंच प्लस करना है। तो हमने यहाँ फोर्टीन था, फिफ्टीन लिया। इसके बाद लेंगे शोल्डर। शोल्डर आप 5.5 इंच या 6 इंच भी ले सकते हो, क्योंकि V neck में शोल्डर थोड़ा सा ज़्यादा कटिंग होता है नेक विड्थ में, इसलिए हमने सिक्स इंच लिया। अगर आपको कम चाहिए तो आप 5.5 इंच भी ले सकते हो। जितना शोल्डर उतना ही आर्म होल, यानी छः इंच शोल्डर तो छः इंच आर्म होल लिया। उसके बाद हम लेंगे चेस्ट, तो चेस्ट हमारा थर्टी सिक्स का चौथा भाग नाइन इंच, और वेस्ट लेंगे थर्टी इंच का चौथा भाग सेवन पॉइंट फाइव इंच। अब चेस्ट और वेस्ट लाइन को एक साथ मिला देंगे और वन पॉइंट फाइव इंच आप हम लेंगे एक्स्ट्रा कपड़ा। अगर आप एक इंच और दो इंच भी ले सकते हो। हम यहाँ पर बैक पार्ट में टक्स के लिए कपड़ा नहीं लेंगे, क्योंकि अगर टक्स नहीं भी लेंगे तो भी अच्छा फिटिंग्स होगा। इसके बाद हम आर्म होल को सेट करेंगे तो कॉर्नर से एक इंच की दूरी पर एक इंच दूरी देते हुए देखिए एक राउंड शेप दे देंगे, जितना आर्म होल था उसको आधा कर कर, और एक्स्ट्रा कपड़े को थोड़ा सा डाउन कर देंगे। तो हमारा बैक पार्ट कटिंग हो गया। अब हम फ्रंट पार्ट को कटिंग करेंगे। तो खुला साइड में हम लेंगे, ये front open है। तो सबसे पहले हम आधा इंच एक्स्ट्रा लेंगे, एक्स्ट्रा कपड़ा लेंगे हुक और आई पट्टी करने के लिए। अगर आप ये नहीं लेंगे तो ये ब्लाउज़ छोटा पड़ जाए, थोड़ा सा छोटा पड़ जाएगा। उसके बाद जैसा ही बैक पार्ट था बैक पार्ट को रखेंगे और बैक पार्ट के हम चारों तरफ से वैसे ही ड्रॉ कर देंगे। ड्रॉ करने के बाद हम देखिए बैक पार्ट में जो भी हमारा लेंथ है हम फ्रंट पार्ट में उसमें देखिए डेढ़ इंच हम बढ़ा बढ़ाएंगे। अगर नहीं बढ़ाएंगे तो ये Belt blouse है, बेल्ट को Stitching करने के लिए कपड़ा छोटा पड़ जाएगा। अगर प्लेन Princess cut होता तो आधा इंच लेते तो हो जाता, लेकिन बेल्ट जहाँ पर होगा वहाँ पर आपको डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेना है। इसके बाद हम देखिए फ्रंट पार्ट के आर्म होल को सेट करेंगे। तो जैसा आर्म होल था वैसा ही ड्रॉ करेंगे और आधा इंच नीचे एक मार्क करेंगे। आधा इंच की दूरी में एक गोलाई देते हुए हम दोबारा शेप दे देंगे। ये होगा हमारा फ्रंट पार्ट के लिए। तो नेक का चौड़ाई रहेगा हमारा तीन इंच, बैक पार्ट और फ्रंट पार्ट दोनों पार्ट में ही तीन इंच का चौड़ाई रहेगा। उसके बाद लेंथ लेंगे, डीप ने डीप लेंगे सेवन पॉइंट फाइव इंच और इधर से भी थ्री इंच लेकर हमने एक देखिए V neck का या पान नेक का जो भी आप कह सकते हो, डायरेक्ट we नहीं देंगे, वो शेप दे देंगे। और नीचे से देखिए ऊपर की तरफ थ्री पॉइंट फाइव इंच पर एक मार्क करेंगे सीधी लाइन खींचकर, उसके ऊपर से एक इंच ऊपर और ढाई इंच चौड़ाई में एक मार्क करेंगे और इन दोनों पॉइंट को मिला देंगे थोड़ा सा राउंड देते हुए। इस तरह से अगर आप कटिंग करेंगे तो बेल का शेप बहुत अच्छे से आता है। इसके बाद टक्स पॉइंट लेना है तो देखिए थर्टी सिक्स में टक्स पॉइंट हमने टेन इंच पर दिया और इधर से दोनों टक्स की दूरी हमने फोर इंच पर दिया।
और नीचे की तरफ़ से देखिए हमने 3.5 इंच पर दिया और इन दोनों पॉइंट को मिला दिया। अब हम इसे आर्म होल के साथ मिलाएँगे। तो हल्का राउंड शेप देते हुए हम आर्म होल की जहाँ पर हमारा कॉर्नर था, आर्म होल लाइन और चेस्ट लाइन का वहाँ पर मिला देंगे। इसके बाद टक्स लेंगे तो टक्स की चौड़ाई हम दो इंच लेंगे। तो एक बार एकदम आप सीधा ना मिलाए, थोड़ा सा हल्का राउंड देते हुए आप घुमाकर मिलाएँगे तो बहुत अच्छे से शेप आएगा Princess का। ये Belt blouse है। अगर आप प्लेन ब्लाउज़ देखना चाहते हो, प्लेन Princess cut, तो ऑलरेडी मेरे चैनल पर है, आप चेकआउट कर सकते हो। इसके बाद देखिए हमने यहाँ पर दो इंच बढ़ाया तो हमने बेल्ट पर नहीं बढ़ाएँगे क्योंकि बेल्ट में ये मार्जिन बढ़ाना बेकार का है। तो देखिए सबसे पहले बढ़ाएँगे कितना, हमारा दो इंच का टक्स का टक्स था और आधा आधा इंच दोनों तरफ़ मार्जिन के लिए रहेगा। तो हम यहाँ पर थ्री इंच को बढ़ाएँगे और ऊपर की तरफ़ हम एक इंच बढ़ाएँगे तो भी चलेगा। तो जहाँ पर हमने देखिए मार्जिन टक्स के लिए मार्जिन लिया है, वहाँ पर आप कभी भी दो जितना मार्जिन उतना ना ले, क्योंकि हमने बैक पार्ट में टक्स के लिए एक्स्ट्रा कपड़ा नहीं लिया था जो हमें फ्रंट पार्ट में Stitching में मिलेगा, इसलिए हमने दो इंच की टक्स पर थ्री इंच का एक्स्ट्रा कपड़ा लिया। देखिए हम जब इसे कटिंग कर देंगे तो एक बराबर हो जाएगा। जब हम आधा इंच की दूरी से इसे Stitching कर देंगे तो देखिए बेल्ट और Princess एकदम आपस में एकदम मिले, मिल जाएगा। तो हो गया हमारा कटिंग। आप देखिए ये रहा इसका मेन फैब्रिक, ये कॉटन प्रिंटेड फैब्रिक है। तो हम इसे अब अस्तर को रखकर कॉटन मेन फैब्रिक को कटिंग कर देंगे। आज का वीडियो कैसा लगा मुझे ज़रूर कमेंट में बताना। अगर आप नहीं है तो सब्सक्राइब करना कर लेना। तो देखिए ये इसका Stitching रेडी लुक हम दिखा देते हैं। अगर Stitching करेंगे तो वीडियो बहुत सारा बड़ा हो जाएगा। तो देखिए ये है फ्रंट पार्ट का लुक, हुक आई पट्टी हमने सब रेडी कर दिया। और इसका देखिए नेक का डिज़ाइन किस तरह से बहुत खूबसूरत आया है। और इसके बाद हम बैक पार्ट को करेंगे तो बैक पार्ट में वही चौड़ाई थ्री इंच लेंगे और लंबाई में लेंगे हम इलेवन इंच। इतना भी डीप तो नहीं गिरेगा क्योंकि ये V neck है, नीचे से कटिंग नहीं है, तो हम डायरेक्ट भी नहीं देंगे, थोड़ा सा आधा इंच राउंड देते हुए कटिंग करेंगे। और ये रहा रहा इसका रेडी लुक बैक पार्ट का। और जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है देखिए हमने यहाँ पर अम्ब्रेला स्लीव्स कटिंग किया है। आप जो भी स्लीव्स चाहे कटिंग कर सकते हो अपने पसंद का। अगर इसका स्लीव्स का लुक और बैक पार्ट का लुक आपको चाहिए तो हम एंड स्क्रीन में दे देंगे। आज चलते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।